नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Desh Ki Jaan Hamare Kisan चैनल पर। किसान भाइयों, आज हम आलू फसल में जो अगेती झुलसा और पछेती झुलसा रोग लगता है उसके बारे में आप लोगों को पूरी जानकारी देंगे। ये लगता क्यों है, किस कारण से लगता है और इसकी रोकथाम कैसे की जाए। देखिए, सबसे ज़्यादा उत्पादन को अगर आलू फसल में कम करता है तो ये बीमारी करती है और किसान इससे बहुत ज़्यादा भयभीत रहता है। जिस खेत में ये बीमारी आ गई समझो फसल को तबाह कर देती है। तो दोस्तों, इसी बात को ध्यान रखते हुए हम आज इस पे आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। क्या है, हमारे पास कमेंट्स आ रहे थे किसान भाइयों के कि हमारी फसल को देख के जाओ, तो आज हम एक किसान भाई के खेत में आए हैं, उसके ये समस्या बहुत ज़्यादा आ रही है दोस्तों। तो ये दोनों की तासीर है दोस्तों, अगेती झुलसा और पछेती झुलसा इनके सेम है, इनके कारण भी एक समान से ही हैं, क्योंकि ये एक फंगस है, ये एक फंगस है। तो अगेती झुलसा में क्या होता है, पत्तों के निचली सतह से काले धब्बे बढ़ने स्टार्ट हो जाते हैं और ऊपर से नीचे की तरफ चलते रहते हैं, वो पूरे पत्तों को ख़त्म कर देते हैं दोस्तों, पूरे पत्तों को ख़त्म कर देती है। और पछेती झुलसा में क्या होता है, पछेती झुलसा में नीचे से नीचे से तने से धब्बे स्टार्ट होते हैं और वो ऊपर तक आ जाते हैं, पूरे पेड़ को ख़त्म कर दे कर देते हैं। तो देखिए दोस्तों, आप लोगों को एक बात, एक जानकारी और देता हूं कि कोई भी फसल हो, कोई भी पौधा हो, उनके पत्ते स्वस्थ होंगे तो फसल स्वस्थ होगी, उतना ही ज़्यादा उत्पादन ले पाएंगे, क्योंकि पत्ते ही फोटोसिंथेसिस के काम करता है, फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया करते हैं। ये भी एक तरह से अपना भोजन बनाते हैं। जड़ें नीचे से वाटर मिनरल्स लेती है, पत्ते सूर्य का प्रकाश लेते हैं और फिर ये अपना दिन में, दिन के समय में अपना भोजन बनाते हैं और फिर नीचे जाकर वही इनकी जड़ों में जो कंदों का विकास होता है उसमें सहायक होता है। तो ये तो आप लोगों को पता होगा, एक बेसिक सी जानकारी दोस्तों। तो अब ज़्यादा बात नहीं बढ़ाते हुए आप लोगों को बताते हैं इसके उपाय के बारे में। दोस्तों, आप लोगों को सबसे पहले धानुस्टिन, धानुका कंपनी की धानुस्टिन एक प्रोडक्ट आता है, उसमें 50% से ज़्यादा कार्बेडिज्म होता है और लगभग 13% मैनकोजेब होता है। दोनों सिस्टेमिक और कॉन्टैक्ट फंगिसाइड हैं। इनसे स्प्रे करना है, इसका स्प्रे करना है अच्छे से। अच्छे से कहने का मतलब है, आप लोग देख लीजिए, पौधे को ऊपर से नीचे तक, पौधे को ऊपर से नीचे तक एकदम भेदना है और अपने फुहारे को, जो टंकी का नोजल होता है, उसको यहाँ जड़ों में मारना है। उससे ड्रिंचिंग हो जाएगी पूरे पौधे के अंदर और जो कार्बेंडिज्म है वो सिस्टम सिस्टेमिक फंगिसाइड है, वो इसके अंदर प्रवेश कर जाएगा, वो अंतःप्रवाही है।
अंतः प्रवाही है और मैनकोजेब है जो ऊपर से जो प्रॉब्लम आ रही है, अभी ओस पड़ रही है दिन में, सुबह रात के टाइम में ओस आती है तो इसी वजह से इसमें फंगस आता है, तो वो इसमें अंदर तक पहुंच जाएगा वो टेक्निकल, और जो फंगस के जो डिजीज़ है उनको वो मार देगा, जो इसमें होते हैं जो कारक होते हैं फंगस के जो कारक होते हैं उनको वो मार देगा। दूसरा कॉपर ऑक्सीक्लोराइड और स्ट्रेप्टोसाइक्लिन, इसे भी मिला के आप स्प्रे कर सकते हो या नीचे से भी दे सकते हो। कॉपर ऑक्सीक्लोराइड अपने किसी खाद गिरते वक्त आप कॉपर ऑक्सीक्लोराइड को मिला लो और नीचे से फेंक दो, या आप यूपीएल कंपनी का साफ पाउडर उसे भी नीचे से ड्रिंचिंग कर सकते हो। आप खाद में मिला के नीचे से फेंक दो, ऊपर से सिंचाई कर दो, तो वो नीचे से भी पौधे तक पहुंच जाएगा, जड़ों तक पहुंच जाएगा, उसके तने तक पहुंच जाएगा। दूसरी बात, आप सिंचाई करते हो तो ये ध्यान रखो कि कभी भी सिंचाई आप ज़्यादा भर के मत कीजिए, हल्की सिंचाई कीजिए, हल्की सिंचाई कीजिए। इनके पत्ते कभी भी पानी में टच नहीं होने चाहिए। अच्छा जी, इससे पहले बात तो आप लोगों की ये समस्या है, इसका समाधान हो जाएगा। अगर फिर भी समाधान नहीं होता है, समस्या ज़्यादा बड़ी गहरी हो गई है, तो आप इसमें टेबुकोनाजोल उसे स्टार्ट कर दीजिए। ये टेक्निकल आते हैं, जैसे बायर कंपनी का नेटिवो आता है, उसकी स्प्रे कर दीजिए, पक्का सौ परसेंट रुक जाएगी। एम स्टार टॉप आता है सिंजेंटा कंपनी का, उसके स्प्रे कर दीजिए, रुक जाएगी दोस्तों। ऐसी कोई ज़्यादा समस्या की बात नहीं है। जिन किसान भाइयों को पता है या जो जानकारी ले लेते हैं उनकी फसल काफ़ी अच्छी हो जाती है। तो ये काम कीजिए दोस्तों, इस बीमारी से आप लोगों को पक्का निजात मिल जाएगी और आपकी फसल, आपका उत्पादन अच्छा होगा। इनके साथ आप अगर मिलाना चाहते हो तो यूपीएल कंपनी का गैनेक्सा नाम से एक प्रोडक्ट आता है, बहुत अच्छा है वो। एक तो स्ट्रेस को कम करता है फसल के गर्मी से और ज़्यादा सर्दी से, और जो ऊपर जो ओस आएगी उसे भी बचाएगा और उसमें फंगस होने की कम संभावनाएं होंगी। इसलिए यूपीएल कंपनी का गैनेक्सा, उसे भी आप इन्हीं दवाओं में मिला के स्प्रे कर सकते हो। उससे क्या होगा, पत्तों पे एक लेयर बन जाएगी सिलिकॉन की, उस सिलिकॉन की लेयर बन जाएगी। इससे दूसरा फ़ायदा ये होगा, जो पाले से जो पत्ते जलते हैं, पाल, पाला जो मारता है फसल को, उससे भी बचाव होगा। तो ये काम आप एक बार करो, उसके लगभग सात से आठ दिन बाद दोबारा से स्प्रे कर दीजिए। और नीचे से भी आप कार्बेंडिजम प्लस मैनकोजेब चलाते रहिए, खाद में सिंचाई करो, उस वक्त एक सिंचाई खाली कर दीजिए, एक में डाल दीजिए, आप लोगों की फसल अच्छी होगी दोस्तों। आप लोगों को बात अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।